जियां दोस्तों स्वागतप का इस वीडियों बात करेंगे वाले हम UGPG Exams 2022 के बारे में जियां दोस्तों परिच्चाओं के सम्द में उनिवस्टी से एक महतपूर आदेस आया है अब दोस्तों क्या महतपूर आदेस आया है वह हम इस वीडियों के माददम से जाने की कोई भी उनिवस्टी के स्टुडेंटों यह आदेस सबी उनिवस्टी के स्टुडेंट पर लागू होता है चात्रों के लिए आई बड़ी कुसकबरी अब क्या कुसकबरी आई है वह हम इस वीडियों के माददम से देख लेते हैं तो जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं यहां पर क्लेर मेंशन किया गया है देभी उनिवस्टी के दोरा एक आदेस आया है लेकिन दोस्तों यह आदेश है वो higher education department के दोरा जारी किया गया था और यह जो आदेश है वो सभी university के student पर लागू होता है आप किसी भी university के student हो मैंने इस आदेश के बारे में आपको एक वीडियो के मादम से बताया भी ता लेकिन उस वीडियो में आपके सबसे जाना कमेंट आए इसलिए मैंने आप यहाँ पर यहाँ पर उनिवसिटीज बाई आपको बता रहा हूँ अब देखें यहाँ पर लिखा गया है कि बिस है यानि कि कोई डूरेशन है यानि कि एक्जाम का टाइम टेबल है और इस एक्जाम के टाइम टेबल में कोई स्टुडेंट जहां दोसों कोई स्टुडेंट अगर कोरोना पॉजिटिव आ जाता है तो पिर क्या होगा वो एक्जाम में समलित नहीं हो पाता है तो इसलिए क्य आदिस आया है कि अगर कोई exam के time में कोई student अगर कोरोना का पेसेंट है अगर कोई positive आ जाता है तो पिर वो उस time पर exam ना दे करके जब जो time table समापत हो जाएगा यानि कि जब exams का में exam का time table समापत हो जाएगा तो उसके 10 दिनों के अंदर अंदर जिस student को कोरोना हुआ है उस student का 10 दिनों के अंदर अंदर क्या करवाया जाएगा एकजाम्स कर ना या time table जारी किया जाएगा और उनके यहां पर अलग से exam करवाया जाएगी तो दोसों इस आदिश में ही लिखा गया है कि मद्दिश सासन हैर एजूकिसन डेपार्टमेंट के द्वारा 25 जनवरी को एक आदिश आया है उस आदिश के परिपालन में ऐसे बिद्ध्यारती जो कोबिट बन्नाइन संकर्मण के कारव परिच्चा में सामिल नहीं हो सकी है या कोबिट बन्नाइन संकर्मण के कारव अपने सहर या निवास इस्तान से परिच्चा के अंदर जाने में असमर्त हैं विस्पिद्ध्याले को परिच्चा समापती के 5 दिन से 5 दिन में प्रेशित करना सुनचित कर रहे हैं यानि कि दोसों अगर कोई स्टुडेंट ऐसा ह जो कोबिट बन्नाइन के कारव अपने उनिवरसिटी या कॉली में परिचा देने नहीं जा पा रहा है तो वो उनिवरसिटी में 5 दिन के अंदर या कॉलिज में 5 दिन के अंदर यहां पर अपना एक एप्लीकेशन देने जिससे क्या होगा यहां पर एप्लीकेशन देने से क करवाए जाएंगे तो मित्कराव पूरी इंद्पूर में से समझ में आ गई है ऐसे स्टुडेंट जिनको कोरोना हो गया है कोरोना पेसेंट है तो पुर उनको अब यहां पर बहुत बड़ी कुसक्वरी उन स्टुडेंट के लिए कि आप बाद में भी एकजामस दे पाएंग कि आप रवाएंगे खिले कर दोदी और दो जीन स्टुडेंगेा खिले कुस्वरी उनको बड़ी में दिनको कि पाएंगे इंद्शी पाएंगे।